नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रभात कुमार सिंह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल nirala construction। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ इस gate के बारे में जानकारी शेयर करने वाला हूं कि आप भी ऐसा gate बनवाना चाहते हैं तो आपके कितने रुपए खर्च होंगे, इस gate को बनाने में किस तरह का metarial का प्रयोग किया गया है और इस gate का वजन वगैरह मैं सब कुछ बताने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पे house construction से रिलेटेड हर जानकारी आपके साथ शेयर करता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले इस gate के बारे में हम लोग इसका चौड़ाई और ऊंचाई के बारे में जानेंगे। तो ये gate दोस्तों मैं बता दूं आपको 11 फीट चौड़ा है और साढ़े सात फीट ऊंचा है। अब बात करेंगे दोस्तों इस gate को बनाने में किस तरह का metarial का प्रयोग किया गया है। तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों इस gate के फ्रेम के बारे में। तो जो आप फ्रेम देख रहे हैं इस gate का, उस फ्रेम को डेढ़ इंची एंगल मतलब चालीस पाँच का एंगल से बनाया गया है दोस्तों। और इसमें बात करेंगे चादर जो सीट है वो कितना गेज का है दोस्तों, तो इसका जो सीट है वो 16 गेज का इसमें लगाया गया है। और जो नीचे और ऊपर में जो स्क्वायर रड देख रहे हैं दोस्तों, वो स्क्वायर रड तीन सूत का लगाया गया है, मतलब कि टेन एम एम का स्क्वायर रड इसमें लगाया गया है। बात करेंगे दोस्तों तो इस gate में ये जो कॉर्नर पे देख रहे हैं दोस्तों, जो एक पल्ला में चार जो लगा हुआ है डिजाइन, उसको हम लोग सीआई डिजाइन बोलते हैं। तो ऐसा टोटल 12 सीआई डिजाइन का उपयोग इस gate में किया गया है दोस्तों, जिसमें एक का वजन लगभग आधा केजी का होता है। तो इसमें 12 सीआई डिजाइन का उपयोग किया गया, मतलब 6 केजी का इसमें सीआई जो बूंदा का बना हुआ था उसका उपयोग किया गया है दोस्तों। अब बात करेंगे दोस्तों इस gate का वजन कितना है। तो दोस्तों इस gate का वजन 250 केजी है। और बात किया जाए इसके एस्टिमेटिंग के बारे में कि इसको बनाने में कितना खर्चा आता है, तो दोस्तों कहीं ये जो gate है वो स्क्वायर फीट में बनाया जाता है और कहीं वजन के हिसाब से बनाया गया है। तो मैं आपको वजन के हिसाब से बता देता हूँ कि इस gate का वजन 250 केजी है। और जो रेट के बारे में मैं बताने वाला हूँ कि पूरा इंडिया में दोस्तों पैंसठ से सत्तर रुपए के बीच में आपको यह gate आसानी से मिल जाएंगी। तो दोस्तों अगर 250 केजी आपका gate होता है, अगर इस टाइप का gate बनवाते हैं तो पैंसठ रुपये के हिसाब से अगर बनवाते हैं तो आपको सोलह हज़ार दो सौ पचास रुपये लग जाएंगे।
और अगर सत्तर रुपये के हिसाब से आपके यहाँ अगर जो बनाया जा रहा होगा तो सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये आपके खर्चा हो जाएंगे। मतलब अगर मोटा मोटी एस्टिमेटिंग का बात करें तो आपको ऐसा gate बनाने में सोलह हज़ार रुपये से लेकर अठारह हज़ार रुपया खर्चा हो सकता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का कोशिश। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपको सही जानकारी के लिए ही यूट्यूब पे आया हूँ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।